Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम एक्सरसाइज वन सी के क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको बताएंगे। ओके बेटा, Selina concise mathematics class ninth ICSE board की बात हो रही है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? If x is equal to under root five minus two upon में under root five plus two and y is equal to under root five plus two upon में under root five minus two, आपको पता करना है, फाइंड करना है एक्स स्क्वायर की वैल्यू, वाई स्क्वायर की वैल्यू, एक्स वाई की वैल्यू, उसके बाद x square plus y square और प्लस एक्स वाई की वैल्यू। बहुत आसान क्वेश्चन है, देखो बेटा कर लेंगे सोल्यूशन। देखो इसका फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वैल्यू किसकी पता करनी है, एक्स स्क्वायर की। तो बेटे, तो बेटा पहले हम एक्स की वैल्यू पता करेंगे, ठीक है। एक्स की वैल्यू तो लिखी हुई है, इसको हम रैशनलाइज करेंगे तब तो हमको अच्छे फॉर्म में इसकी वैल्यू पता चलेगी ना, एक मतलब रिप्रेजेंटेबल फॉर्म में, यानी एक ऐसी वैल्यू जिसको हम एज अ आंसर शो कर सके। ये तो अभी ऐसी वैल्यू है नहीं कि जिसको हम एज अ आंसर दिखा सके, क्योंकि जाहिर सी बात है अंडर रूट में, माफ करिएगा डिनोमिनेटर में, यानी जो नीचे वाली गिनती है उसमें अंडर रूट नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए कर लेते हैं। एक्स की वैल्यू क्या है, under root five minus two upon में under root five plus two, multiply कर देंगे किससे, under root five plus two. अच्छा ये अंडर रूट सिर्फ जो है सिर्फ फाइव के नीचे है, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा under root five minus two. एक मिनट, डिनोमिनेटर में क्या है, माइनस प्लस है ना, तो यहाँ पे माइनस से करेंगे तो ऊपर भी माइनस से करना पड़ेगा। माफ करिएगा मैंने थोड़ा जल्दी में कर दिया। चलिए इसको मैं फिर से लिख देता हूँ ये वाले स्टेप को। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root five minus two upon में under root five plus two. ये वैल्यू आपको गिवन थी। बीच में क्या है, प्लस है, डिनोमिनेटर की बात कर रहा हूँ, तब जिससे मल्टीप्लाई करेंगे उसमें क्या रहेगा, माइनस रहेगा, ठीक है। देखो under root five minus two को under root five minus two से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा under root five minus two का होल स्क्वायर अपॉन में a plus b a minus b, तो ये हो जाएगा अंडर रूट फाइव का स्क्वायर माइनस में टू का स्क्वायर, ठीक है। ए माइनस बी के होल स्क्वायर की यहाँ पे आइडेंटिटी को अप्लाई कर दिया जाएगा, तो हो जाएगा ए का स्क्वायर, ए की जगह पे अंडर रूट फाइव है, प्लस में बी का स्क्वायर, बी की जगह पर टू है, यहाँ माइनस लगा है तो माइनस लगाएंगे, टू इंटू में अंडर रूट फाइव इंटू में टू, ठीक है, अपॉन में अंडर रूट फाइव का, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो फाइव आएगा, टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा। दिखाई दे रहा है ना बेटा अच्छे से? अच्छा, इसके बाद देखो ठीक है, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगा फाइव प्लस में टू का स्क्वायर करेंगे फोर हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर अंडर रूट फाइव अपॉन में फाइव में से फोर माइनस करेंगे तो वन बचेगा। अच्छा, अपॉन में वन रहे चाहे ना रहे, अपॉन में वन रहे तो हम उसको नहीं लिखते हैं, और नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि ठीक है, यानी अगर अपॉन में वन है तो उसका कोई बहुत ज़्यादा महत्व नहीं है, लिख दोगे तो भी ठीक है, नहीं लिखोगे तो भी ठीक है, लेकिन हम आमतौर पे क्या करते हैं, नहीं लिखते हैं। पाँच चार नौ हुआ, ठीक है, माइनस में फोर अंडर रूट फाइव। समझ में आया? यानी आपको x की वैल्यू तो पता चल गई, आपको निकालने किसकी वैल्यू थी क्वेश्चन में, एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपको पता करनी थी क्वेश्चन में, तो हम पता कर लेंगे एक्स स्क्वायर की वैल्यू। एक्स की वैल्यू है nine minus four under root five, square की अगर वैल्यू निकालेंगे तो दोनों साइड क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, यही तो करेंगे ना। तो जाएगा x square is equal to nine का स्क्वायर होगा प्लस में फोर अंडर रूट फाइव का स्क्वायर होगा, माइनस है तो माइनस लगाएंगे, टू इंटू में नाइन इंटू में फोर अंडर रूट फाइव हो जाएगा। ठीक है, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन आएगा, यहाँ पे फोर का स्क्वायर होगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आता है, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर होगा, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर फाइव आएगा, सिक्सटीन और फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा एट्टी। ठीक है, माइनस टू नाइन ज़ा एट्टीन, एट्टीन फोर ज़ा सेवेंटी टू मेरे ख्याल से, अंडर रूट फाइव साथ में, एट्टी को एट्टी वन में प्लस करेंगे तो आंसर कितना आएगा, वन सिक्सटी वन माइनस में seventy two under root five. समझ में आया बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके, अच्छा, ये आपने एक्स स्क्वायर की वैल्यू की, एक्स स्क्वायर की वैल्यू को निकाल लिया है, क्या आई है, वन सिक्सटी वन माइनस में seventy two under root five. Clear ना? अब बेटा इसके बाद हम निकालेंगे वाई स्क्वायर की वैल्यू। वाई स्क्वायर की वैल्यू भी सेम प्रोसेस से निकालेंगे। पहले वाई की वैल्यू लिखेंगे, क्या दी हुई है, under root five plus two upon में under root five minus two, multiply कर देंगे किससे, डिनोमिनेटर में देखो बीच में माइनस है तो प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे भी और ऊपर भी। फिर y की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root five plus two का होल स्क्वायर अपॉन में a minus b a plus b, तो ये जाएगा अंडर रूट फाइव का स्क्वायर माइनस में टू का स्क्वायर। ठीक है, अब देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो ये हो जाएगा अंडर रूट फाइव का स्क्वायर प्लस में टू का स्क्वायर प्लस में two into under root five into में टू अपॉन में अंडर रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो फाइव आएगा, माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आ जाएगा। क्लियर है? अब देखो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव का स्क्वायर किया फाइव आया, टू का स्क्वायर किया कितना आएगा, फोर आएगा, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, साथ में अंडर रूट फाइव। तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव प्लस फोर करेंगे नाइन आएगा, प्लस में फोर अंडर रूट फाइव। ये आ गई y की वैल्यू, लेकिन हमको निकालनी है वाई स्क्वायर की वैल्यू, तो दोनों साइड क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे।
ठीक है ना। तो वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा नाइन का स्क्वायर, ये हो जाएगा फोर अंडर रूट फाइव का स्क्वायर प्लस में two into nine into four under root five. तो वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, नाइन का स्क्वायर करेंगे एट्टी वन आएगा, नाइन नाइन से कितना होता है एट्टी वन होता है, ठीक है। फोर अंडर रूट फाइव का होल स्क्वायर करेंगे, फोर का स्क्वायर किया सिक्सटीन आएगा, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा फाइव आएगा, सिक्सटीन इंटू फाइव कितना हो जाएगा एट्टी हो जाएगा, प्लस में टू नाइन से एट्टीन, एट्टीन फोर से seventy two under root five, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा one sixty one, eighty one में एट्टी प्लस करेंगे तो वन सिक्सटी वन आएगा और प्लस में सेवेंटी टू अंडर रूट फाइव, यानी वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई वन सिक्सटी वन प्लस में seventy two under root five. यहाँ पे लिख लो वन सिक्सटी वन प्लस में seventy two under root five. अब इसके बाद किसकी वैल्यू पूछ रहा है, यहाँ पे अब जगह तो है नहीं तो मैं दूसरे पेज का इस्तेमाल कर लेंगे। देखो इसके बाद किसकी वैल्यू पूछ रहा है बेटा, एक्स वाई की वैल्यू पूछ रहा है। एक्स वाई का मतलब है कि एक्स इंटू वाई की वैल्यू पूछ रहा है। तो एक्स क्या आ दिया है one sixty one minus seventy two under root five, Y कितना दिया है वन सिक्सटी वन प्लस में seventy two under root five, one sixty one minus में seventy two under root five, one sixty one plus में seventy two under root five. अब देखो यहाँ पर फिर से ए प्लस बी और ए माइनस बी की आइडेंटिटी बन रही है, A minus B A plus B. Answer क्या हो जाएगा एक्स वाई का आंसर, ए का स्क्वायर यानी वन सिक्सटी वन का स्क्वायर माइनस में seventy two under root five का स्क्वायर। क्लियर है बेटा? ओके। अब देखिए अगर हम वन सिक्सटी वन का स्क्वायर कर देंगे तो देखिए हमको क्या मिलेगा, समझिएगा बेटा थोड़ा अच्छे से। अगर आपने 161 का स्क्वायर कर दिया तो आपको मिलेगा पच्चीस हज़ार नौ सौ इक्कीस। कितना मिलेगा? पच्चीस हज़ार नौ सौ इक्कीस माइनस में seventy two under root five का स्क्वायर का मतलब क्या है कि पहले आपको 72 का स्क्वायर करना होगा तो आपको आंसर मिलेगा 5184। उसके जब आप अंडर, उसके बाद जब आप अंडर रूट फाइव का स्क्वायर करोगे ना तो आपको 5 मिलेगा, तो 5184 को 5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आंसर कितना आएगा two five nine two zero. Two five nine to one में से अगर two five nine two zero minus करोगे तो आंसर मिलेगा आपको 1। एक्स वाई की भी वैल्यू पता चल गई है। अब इसकी वैल्यू निकालनी है आपको बेसिकली, किसको, इसकी। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी ज़रा देखिए, एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर प्लस में एक्स वाई, ठीक है। वैल्यू आपको तीनों पता चल गई, अब लिख दो एक्स वाई की वैल्यू बनाई है, इन तीनों की वैल्यू पता चल गई ना, लिख दो उठा के, तो हो जाएगा वन सिक्सटी वन माइनस में seventy two under root five, okay, plus में वन सिक्सटी वन प्लस में seventy two under root five और प्लस में वन। क्लियर है? Minus seventy two under root five और plus seventy two under root five cancel out हो गया, इन तीनों को प्लस कर दो, वन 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 कितना हो जाएगा थ्री, सिक्सटीन और सिक्सटीन कितना हो जाएगा थर्टी टू, आंसर कितना आ गया थ्री ट्वेंटी थ्री आंसर आ जाएगा आपका।
क्लियर है? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके, चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। समझना बेटा, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, थोड़े बड़े रहेंगे, एक्सरसाइज के लास्ट के क्वेश्चन बड़े ही रहते हैं। जैसे यहाँ पे देखो क्या लिखा है, एम की वैल्यू दिया है आपको, एन की वैल्यू दिया है, एम स्क्वायर पता करना है, एन स्क्वायर पता करना है, फिर एम एन पता करना है। कर लेंगे बेटा, बहुत आसान है। देखो सोल्यूशन क्या गिवन है, एम की वैल्यू वन अपॉन में three minus two under root two. इसको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, रेशनलाइज करेंगे। डिनोमिनेटर में क्या है, बीच में माइनस में है, तो हम प्लस लगा के रेशनलाइज कर देंगे उसी गिनती के साथ। अब देखो अगर वन को मल्टीप्लाई करोगे three plus two under root two से, तो वन को जिस भी नंबर से मल्टीप्लाई करो पलट के जो नंबर दिया रहता है ना वही आंसर आ जाता है। तो ये हो जाएगा थ्री प्लस में टू अंडर रूट टू। नीचे देखो, नीचे फिर से आइडेंटिटी बन गई, A minus B A plus B, A की जगह पर नाइन है, बी की जगह पर टू अंडर रूट टू है। तो आंसर क्या होता है, A minus B A plus B का, ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, यही तो होता है ना। अच्छा, तो थ्री प्लस में two under root two upon में थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, टू अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे, अब देखो यहाँ पे देखो टू का स्क्वायर किया फोर आया, अंडर रूट टू का स्क्वायर किया तो टू आ गया, फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आ जाएगा। तो आंसर कितना आ गया डायरेक्ट, थ्री प्लस में two under root two upon में वन। इसको आप डायरेक्ट क्या ले सकते हो, थ्री प्लस में टू अंडर रूट टू आप लिख सकते हो। यानी आपको एम की वैल्यू तो पता चल गई, लेकिन हमसे क्वेश्चन में कहा क्या है, एम स्क्वायर की वैल्यू निकालना है, तो निकाल लेंगे बेटा, इसका स्क्वायर कर देंगे, बस आपको यही करना होगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे तो पहले थ्री का स्क्वायर करेंगे, उसके बाद टू अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे, ठीक है, फिर प्लस में टू इंटू में थ्री इंटू में टू अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। थ्री का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, नाइन आएगा, टू अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो एट आएगा, पहले टू का स्क्वायर करेंगे फोर आएगा, अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो टू आ जाएगा, फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आ जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, साथ में अंडर रूट टू। आंसर कितना आया, नौ और आठ मिलकर कितना हो जाएगा, सत्रह, प्लस होके सेवनटीन प्लस में ट्वेल्व अंडर रूट टू, यानी एम स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, सेवनटीन प्लस में ट्वेल्व अंडर रूट टू। अब उसके बाद एन की वैल्यू निकाल लेंगे, एन की वैल्यू आपको गिवन है, क्या दिया है, वन अपॉन में थ्री प्लस में two under root two. First of all इसको रेशनलाइज कर देंगे, यहाँ माइनस प्लस लगाए ना तो अब माइनस लगा के करेंगे रेशनलाइज, नीचे भी और ऊपर भी। फिर वही चीज़, वन को अगर three minus two under root two से मल्टीप्लाई करेंगे तो पलट के three minus two under root two ही आना है। A plus B A minus B, तो हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर।
Three minus two under root two upon में थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, टू अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे एट आ जाएगा। आंसर कितना आया? Three minus two under root two upon में वन। अपॉन में वन का कोई महत्व तो होता नहीं है, तो डायरेक्ट आप एन की वैल्यू क्या लिख सकते हो बताओ? एन की वैल्यू लिख सकते हो आप three minus two under root two, ठीक है। लेकिन हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है एन स्क्वायर की वैल्यू, तो एन स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी बताओ ज़रा, बताना एन स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी? इसका स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड, थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, प्लस में टू अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा? एट आएगा, फिर minus two into three into two under root two. समझे ना, समझे कि नहीं? थ्री का स्क्वायर मैंने डायरेक्ट लिख दिया, टू अंडर रूट टू का स्क्वायर डायरेक्ट लिख दिया, फिर माइनस में two into A into B लिखा है। ए की जगह पर थ्री है, बी की जगह पर टू अंडर रूट टू है। नौ और आठ को प्लस किया कितना आएगा? सत्रह आएगा, माइनस में टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स ज़ा twelve, twelve under root two आ गया। एन स्क्वायर की वैल्यू भी पता चल गई। एम स्क्वायर की वैल्यू कितनी आई थी बेटा? ये आई थी सेवनटीन प्लस में two under root two. N square की वैल्यू कितनी आई है? सेवनटीन माइनस में ट्वेल्व अंडर रूट टू। ये भी आपका ट्वेल्व ही है, टू नहीं है, इसको सही से लिख लो, twelve under root two. Clear है? उसके बाद अब आपसे एम एन की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। एम एन का मतलब क्या होता है? एम इंटू एन। एम की वैल्यू कितनी आई थी? देखो एम की वैल्यू ये आई थी थ्री प्लस में टू अंडर रूट टू, इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे किससे? एन की वैल्यू से। एन की वैल्यू कितनी आई थी देखो फाइ, फाइनल में एन की वैल्यू ये आई थी three minus two under root two. फिर वही चीज़ A plus B A minus B की आइडेंटिटी बन गई। A minus B A plus B होता क्या है? ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, ए की जगह पर थ्री है तो थ्री का स्क्वायर माइनस में टू अंडर रूट टू का स्क्वायर। थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, माइनस में टू अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो एट आएगा। आंसर कितना आ गया? वन आ गया। यानी एम एन की वैल्यू कितनी आ गई? वन आ गई। क्लियर है बेटा? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, समझना बेटा थोड़ा सा। देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, एक्स की वैल्यू आपको गिवन है, आपको वन अपॉन एक्स की वैल्यू निकालनी है, x plus one upon x की वैल्यू निकालनी है और x plus one upon x का होल स्क्वायर निकालना है। बहुत आसान है, निकाल लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो एक्स की वैल्यू आपको गिवन है, सोल्यूशन देखते हैं। एक्स की वैल्यू बेटा आपको गिवन है two under root three plus में टू अंडर रूट टू, तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ? वन अपॉन में चला जाएगा बस, समझे? अब देखो अब डिनोमिनेटर में जो भी है उसके हिसाब से आप इसको क्या कर दोगे, रेशनलाइज कर दोगे, यही तो करते हैं ना। चलिए रेशनलाइज कर देते हैं। डिनोमिनेटर में देखो प्लस का साइन है, यहाँ पे हम माइनस का लगा देंगे, तो two under root three minus में two under root two, two under root three minus में two under root two, one को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा two under root three minus में two under root two upon में A plus B A minus B. तो पहले हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस में फिर बी का स्क्वायर, Two under root three minus में two under root two upon में, समझे कि नहीं? इसका स्क्वायर करो, टू का स्क्वायर करेंगे फोर आएगा, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे थ्री आएगा, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व आ जाएगा, माइनस में टू का स्क्वायर किया कितना आएगा, फोर आएगा, अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो टू आएगा, फोर और टू को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा एट, तो हो जाएगा two under root three minus में two under root two upon में फोर। समझ में आया? अगर आप चाहो अब आप तो ऊपर से क्या कर सकते हो, टू कॉमन ले सकते हो, ये आपके ऊपर है। चलिए टू अगर हम न्यूमरेटर में कॉमन ले लो तो बचेगा under root three minus under root two upon में फोर, टू वन ज़ा टू टू ज़ा, ये भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा, under root three minus under root two upon में टू। ये आपको मिल गई वन अपॉन एक्स की वैल्यू, ठीक है। तो x plus one upon x की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़रा देखो आप सेकंड वाला, x plus one upon x की वैल्यू क्या हो जाएगी अब आप देखते हैं। क्लियर है? अच्छा चलिए, x की वैल्यू क्या थी ज़रा देखिए, two under root three plus में टू अंडर रूट टू, ठीक है। वन अपॉन एक्स की वैल्यू क्या है, ये है, इसको आप लिख सकते हो अंडर रूट थ्री अपॉन में अंडर रूट टू माइनस में अंडर रूट टू अपॉन में टू। ये समझ में आया कि कैसे लिखा है कि नहीं समझ में आया, पहले ये बताओ, ये समझ में आया कि नहीं समझ में आया? इसको मैंने अलग अलग कर लिया है, और अगर आप मान लो अलग अलग नहीं करना चाहते तो आप एक में भी करके इसको कर सकते हो। चलो मैं आपको एक ही में करके दिखाता हूँ फिलहाल के लिए, तो इसको हटा दो, आप समझे। अब तो ठीक है ना, देखो वही वैल्यू लिखा है, वन अपॉन एक्स की वही वैल्यू लिखा है। इससे पहले मैंने क्या किया था, अलग अलग कर लिया, लेकिन जाहिर सी बात है आप अलग अलग में शायद कंफ्यूज हो जाओ तो हम इसी को ऐसे ही करके कर देंगे, यानी जैसा है वैसे ही लिख के इसको हम करेंगे, ठीक है। अब देखो, अब समझना है, इसको अगर आप एक ब्रैकेट मानो तो इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो ना, कर सकते हैं बेटा, क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में क्या है, वन है। या तो आप अपॉन में वन लिखो, उसके बाद वन टू का एलसीएम निकालो, फिर लिखोगे, फिर टू को इससे डिवाइड कराओगे जो इसको डिनोमिनेटर में होगा, जो आंसर आएगा उसको इससे मल्टीप्लाई कराओगे, two under root three plus में टू अंडर रूट टू, वो बहुत लंबा प्रोसेस है। वैसा नहीं करेंगे हम, डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक अपनाएंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। लेकिन क्रॉस मल्टीप्लाई कब करते हैं, जब अगले नंबर में डिनोमिनेटर ना हो, या तो ऐसा कह सकते हो जब अगले नंबर में डिनोमिनेटर वन हो। ऐसा तो नहीं कि डिनोमिनेटर होता ही नहीं है, नहीं लिखा है तो इसका मतलब क्या है, बाय डिफॉल्ट वन है, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, टू टू ज़ा कितना हो जाएगा, फोर अंडर रूट थ्री, कितना हो जाएगा, टू टू ज़ा four under root two, clear है ना। ये हो जाएगा प्लस में अंडर रूट थ्री माइनस में अंडर रूट टू अपॉन में टू।
क्लियर है? अब देखो फोर अंडर रूट थ्री प्लस में अंडर रूट थ्री तो हो जाएगा five under root three, four under root two minus में अंडर रूट टू तो हो जाएगा three under root two plus में अपॉन में टू। फिर से समझ लो, ये अंडर रूट थ्री की गिनती है और ये वाली भी अंडर रूट थ्री की गिनती है। अंडर रूट थ्री के आगे यहाँ पे कुछ नहीं तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, वन होगा। वन और फोर प्लस हुआ तो फाइव हो गए। ये फोर अंडर रूट टू है, यहाँ पे सिर्फ अंडर रूट टू है। अंडर रूट के आगे कोई सी गिनती नहीं लगेगी, इसका मतलब क्या होगा, बाय डिफॉल्ट वन होगा। तो फोर में से वन माइनस करेंगे तो थ्री आएगा। और लेकिन साइन किसका लगेगा, बड़ी गिनती का। फोर और वन में बड़ा कौन था, फोर बड़ा है तो इस वजह से प्लस लगाया है। ठीक है, समझ में आया बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके, अब देखो आपने वन अपॉन एक्स की वैल्यू भी निकाल ली, आपने x plus one upon x की वैल्यू भी निकाल ली। अब आपको क्या निकालना है, x plus one upon x का होल स्क्वायर। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, ठीक है, ये आपके लिए थोड़ा सा नया हो सकता है, मैं बताता हूँ फिलहाल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। X plus one upon x का होल स्क्वायर, अच्छा इसको अगर आप ओपन करो तो क्या होगा, x का स्क्वायर होगा। ओपन कैसे करेंगे, a plus B के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी से, ए की जगह पर x है, बी की जगह पर वन अपॉन एक्स है, तो पहले ए का स्क्वायर किया, फिर बी का स्क्वायर करेंगे, फिर टू इंटू में ए इंटू में बी, ये हो जाएगा ना। अच्छा ये हो जाएगा एक्स का स्क्वायर प्लस में ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स का स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा प्लस में टू, ये हो जाएगा ना। ये आपका है x plus one upon x का होल स्क्वायर, ये चीज़ आपको गिवन है, ठीक है। लेकिन समझना बेटा, आपको इतना ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, ये तो मैंने आपको बता दिया कि आपको कहीं नेक्स्ट क्वेश्चन में काम आए, लेकिन आपको इतना दिमाग लगाना नहीं है, क्योंकि बेटा आपको x plus one upon x की वैल्यू तो गिवन है ना। यहाँ पे देखो x plus one upon x की वैल्यू, ये तो आप निकाल के आए हो ना, देखो क्या आई थी, five under root three plus में three under root two upon में टू, बस इसका आप होल स्क्वायर कर दोगे आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए कर लेते हैं, क्या है five under root three plus में three under root two upon में टू, बस आपको बस इसी का होल स्क्वायर करना है। ये तो मैंने आपको तरीका बताया है जो कि अगले क्वेश्चन में ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल होगा। क्लियर है, चलिए कर देते हैं। अब देखो five under root three plus में थ्री अंडर रूट टू का होल स्क्वायर करेंगे और अपॉन में टू का भी स्क्वायर होगा, अपॉन में तो बेटा फोर आ जाएगा, ये तो समझ ही रहे हो आप। ऊपर क्या होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लग जाएगी, ठीक है, तो ये हो जाएगा फाइव अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस में थ्री अंडर रूट टू का स्क्वायर प्लस में two into five under root three into में थ्री अंडर रूट टू।
फाइव का स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी फाइव आएगा, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे थ्री आएगा, ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा सेवेंटी फाइव प्लस में थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे टू आएगा, नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा एट्टीन प्लस में टू फाइव ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी, और अंडर रूट थ्री को जब आप अंडर रूट थ्री से, माफ़ करिएगा, अंडर रूट थ्री को जब आप अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो एक बड़ा सा अंडर रूट लगेगा और थ्री टू ज़ा कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। ऐसे करते हैं, टू फाइव ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी, थ्री को टू से मल्टीप्लाई करा सिक्स आया, अंडर रूट के अंदर लिख देंगे, अपॉन में टू का स्क्वायर फोर आया था। इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। क्या आएगा देखो, सेवेंटी फाइव और एट्टी को जब आप एट्टीन को प्लस करेंगे तो आठ पाँच तेरह, तेरह के तीन कैरी लगा एक, सात एक आठ और एक नौ हो जाएगा कैरी मिलके, प्लस में thirty under root six upon में फोर। ये कितना आ गया आपका, ये x plus one upon x के होल स्क्वायर की वैल्यू आ चुकी है। क्लियर है बेटा अच्छे से? ओके स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक जरूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.